प्रिया मसाला प्रेजेंट्स बुंदेल खंट की बड़ी खबरे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी जरूर दबाएं और वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट में जरूर बताएं पिछले 47 वर्सों से त्रेता युक की याद दिलाती भरत यात्रा एक बार फिर चितकूट आई राम भरत के मिलन स्थल कामदगरी के भरत मिलाब पर अयोध्या से आयश्री राम भा भरत का अध्भुत मिलन मंगलवार को संपन हुआ मंगलवार को परिक्रमा भर्मन के बाद भरत यात्रा बुद्वार की शाम मंदाकनी नेदी के राम घाट इस्थित मंदाकनी गंगा इस्थल पहुची यहाँ पर भरत यात्रा का नित्यूत कर रहे आयोध्या के मणी राम छामनी के महंत कमल नयान दास महराज का स्वागत जिलाद कारी शेश मणी पाड़ने ने किया इस दोरान पालिका अध्यक्ष नरेंद गुपता, पूरु सांसत भहरो प्रसाद मिश्र, मंदाकनी गंगा आरती समिती के अध्यक्ष राम जी दास महराज, भाष्पा नेता पंकच अगरवाल उपस्तित रहे इस दोरान आयोध्या से आए छोटी छावनी के विमल शास्त्री, दयाशंकर दास, विने शास्त्री, केशव दास, राम शरनल दास रामायनी का स्वागत स्थानी संतों ने किया कारक्रम का संचालन प्रमुक द्वार से संत मदन गुपाल दास ने किया इस दोरान दिव्य जीवन दास भाष्पानेता भालेन सिंग, अशोग जाटव, शुशिल दिवेदी, अतुल प्रताप सिंग, अश्वनी अवस्ति आधी मौजूद रहे तोमेवः प्रत्यक्षम ग्रमाशि, तोमेवः ब्रत्यक्षम, अशोग जाटवेदी इतनी सुभाषित प्हानी के भार, मैं कुछ बोनू, फोचित नहीं मैं सभी का स्रे सस्वागत, अव्यन्दन भूजन बंदन करता हूँ तर्डवाद प्रदेश की योगी सरकार सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास करने की बात कर रही है वहीं आज चितकूट जिले के पुरानी बजार राम लीला मैदान में शुरू भासपा जिला अदिश के चुनाव में जहां सरकार के दावे के बल पर चुनाव जीतकर मैदान मोतरी है वहीं चुनाव स्थल पर एक बुजर्ग व्यक्ति घंटों से भीक वांग रहा था लेकिन चुनाव के जिला अदिश के पत की दोड की आगे लोग उसे दुतकारते नजर आए और वह बिचाना एक किनारे जाकर बैठ गया लोग आते रहे जाते रहे लेकिन उस गरीब के किसी नहीं नहीं सुनी कि आखिर वह क्यों इतनी देर से वहाँ पर बैठा है ऐसे में अपने आपको जिला अदिश कहलाने वाले लोग आखिर कैसे विकास करेंगे जब उनी के कारकर मस्थल में बुज़ूर को बैठ कर अपनी बधाली के आसूर हो रहा है वैसे आज 44 उमीदवार जिला अदिश की दौल में तो वहीं 11 लोग प्रांती अदिश की दौल में है वहीं प्रांती अदिश दोनों विधान समामे से एक एक होंगे लेकिन जिलाद्यक्ष और प्रांतिय द्यक्ष की दौल में लगे यह लोग यह तक नहीं सोचे कि इस बुद्र को क्या तकलीफ है और यह यहां क्यों बैठा है